हिंदू धर्म को छोड़कर इस धर्म को मानने लगी kareena kapoor खान। आज होने वाले ऐसे खुलासे कि दंग रह जाएंगे आप भी। जब से kareena kapoor ने Saif अली खान से शादी की है, कई लोगों के मन में यह सवाल ज़रूर बना हुआ है कि क्या kareena kapoor हिंदू धर्म को मानती है या मुस्लिम धर्म को। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि kareena kapoor अब भी हिंदू धर्म को मानती है, तो कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि नहीं, kareena kapoor अब मुस्लिम धर्म को मानती है। ऐसी कई तरह की बातें और कई कन्फ्यूजन लोगों में है, लेकिन आज जो सच का पता चला है उसे सुनने के बाद यकीनन उन सभी के होश उड़ने वाले हैं, क्योंकि kareena kapoor ना ही हिंदू धर्म को मानती है और ना ही मुस्लिम धर्म को। और ये सुनकर आपको ज़रूर झटका लगा होगा। तो चलिए जानते हैं कि आखिर इस खबर के पीछे की पूरी सच्चाई क्या है। हिंदू होकर मुस्लिम से शादी करने पर कई बार Kareena को लेकर ये सवाल भी उठे, लेकिन उन्होंने प्यार को धर्म से ऊपर रखा। लेकिन सवाल यह है कि Kareena किस धर्म को मानती है, हिंदू या मुस्लिम। इस राज से पर्दा उनके बेटे तैमूर अली खान और जैक की नैनी ललिता डिसल्वा ने उठाया है। kareena kapoor कैसी माँ है, क्या काम के साथ वो अपने बच्चों के लिए टाइम निकाल पाती है, उनके बेटों के साथ उनका व्यवहार कैसा है, वो किस धर्म को फॉलो करती है, क्या Saif अली खान और Kareena के घर में घर वालों और स्टाफ के बीच भेदभाव किया जाता है। ऐसे कई सवालों का जवाब तैमूर और जैक की नैनी ललिता डिसल्वा ने दिया है। उन्होंने जो जवाब दिया वो जान आप भी हैरान रह जाएंगे। हाल ही में हुई बातचीत में ललिता ने बेबो के धर्म और उनकी आस्था को लेकर बात की। उन्होंने बताया कि Kareena अपनी मां बबीता कपूर की तरह क्रिश्चियनिटी को फॉलो करती है, लेकिन मुझसे अक्सर बोलती थी कि अगर आप चाहे तो बेटे को भजन सुना सकती है, तो मैं अक्सर उनके बेटे को भजन भी सुनाती थी। हाँ, वह मुझे ख़ास तौर पर एक पंजाबी भजन एक ओंकारा प्ले करने के लिए भी कहती थी। उन्हें पता है कि बच्चों के आसपास का माहौल पॉजिटिव होना चाहिए। Kareena की तारीफ करते हुए ललिता डिसल्वा ने कहा, Kareena अपने बच्चों से बहुत प्यार करती है, वह बेहद डिसिप्लिन है और मुझे लगता है ऐसा इसीलिए है क्योंकि उनकी माँ बबीता भी बहुत ही डिसिप्लिन है। ललिता ने आगे कहा, मैंने Kareena के बचपन को व्यक्तिगत रूप से नहीं देखा है, लेकिन उन्होंने जो कहा है उससे मुझे पता चलता है कि उनकी माँ भी उनकी ही तरह बेहद अनुशासित थी। वो हमेशा उनकी पढ़ाई पर ध्यान देती थी और एक टाइम टेबल बनाए रखती थी और निश्चित करती थी कि Kareena उसका पालन करे। बातचीत में उन्होंने आगे घर वालों और स्टाफ के बीच भेदभाव और खाने को लेकर बात की। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि घर में किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होता। तैमूर और जैक की नैनी ललिता डिसल्वा ने कहा, वे बहुत ही सरल लोग हैं। मॉर्निंग रूटीन ऐसा होता है कि स्टाफ, Kareena और Saif हम सभी एक जैसा खाना खाते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है कि स्टाफ के लिए अलग से खाना होगा, एक जैसा खाना और एक खाने की क्वालिटी भी सेम। कितनी ही बार तो ऐसा भी हुआ है कि हम सब ने एक साथ खाना खाया है। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये चौंकाने वाला खुलासा? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।